ये ये कार की वायरिंग हार्नेस है और ये कार के अंदर आपको ये सब आप दिखाई दे रहा होगा, ये सारा पूरा एक पूरा मेरे पास मौजूद है। ये है कि ये हाथ से निकलने चाहिए। चलें देखते हैं कि क्या होता है। ये क्लिप है, ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये, ये क्लिप आप इसको दबाएंगे और इसको आप बाहर करेंगे, ये निकल गया। इसको रोका हुआ किस चीज़ ने था? यहाँ पे एक नॉच है, ये इसने इसको रोका हुआ था। इसके अंदर आप देखें, मैं इसको हिलाऊंगा तो इसके अंदर आपको यहाँ पे एक क्लिप नज़र में आपको अंदर ऊपर नीचे होते दिखाई दे रहा होगा। ये चीज़ ये नया हमने उठाया, ये इसको पकड़ लेगा। ये कैसे? ये ये लग गया। इसमें देख क्लिक की आवाज़ आई, क्लिक की आवाज़ आई तो इसका मतलब है सही है। इसको मैंने उठाया, ये निकल गया, ये लगाया, लग गया। अब मैं आपको दूसरा बताता हूँ। ये ये मेरे पास एक दूसरा है इंस्ट्रूमेंट। इसको अगर मुझे इसको क्लिप को निकालना है तो आपको इसके अंदर यहाँ पे नज़र आएगा क्लिप, ये आपको ग्रीन कलर के दिखाई दे रहा है, ये दबा हुआ, इसको हम दबाएंगे इस तरह करके, ये इसके अंदर से निकल गया। ये इसके अंदर मैं अब इसको वापस करूँगा तो इसमें से क्लिक की आवाज़ आनी चाहिए, इसका मतलब है कंफर्म कर लग गया। ये देखें, तो ये मेरे पास एक और है, इसको निकालना है, सेम वही हमें इसको दबाना दबाएंगे और इसको हम जब दबाएंगे तो इसको निकालते हैं खींच के। आमतौर पे ये इतना आसान से नहीं निकलता क्योंकि ये बहुत ही हैवी ड्यूटी होता है, तो इसके लिए बाज़ औक़ात हम इस किस्म का स्क्रू ड्राइवर रखते हैं। यहाँ से इसको दबाया और इसको थोड़ा सा यूँ करा ताकि ये हो जाए। जब इसने अपनी जगह से हिल गया तो ये नि, तो ये निकल गया। बिल्कुल वही असूल है, इसको हम इसको लगाएंगे और इसमें से आपको लगाते हुए क्लिक के बाद आएगी। अब मैं आपको एक और दिखाता हूँ। ये ये एक डोर ओपनिंग, ट्रंक को ओपन करने की एक असेंबली है, बहुत सिंपल है। सिर्फ और सिर्फ आपको ये क्लिप दबाना है ब्लैक कलर का, जो कि मैंने आपको दिखा चुका हूँ। ये वाला, ये यहाँ दबेगा, ये नीचे की तरफ, और इस वाले को खोलना है तो ये यहाँ से नीचे की तरफ दबेगा, तो ये इस तरफ से निकल दबेगा। तो ये आप इसको कर, ये निकल गया। और इसी की तरह आप इसको जब लगाएंगे तो ये क्लिक के साथ बंद हो गया। अब मैं आपको दूसरा दिखा ये तो इसके अंदर ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये रेड रंग का क्लिप, इसको आपको पुश करना है ये इस तरफ। ये आपने इसको बाहर निकाल लिया पूरा। अब आप इसको यहाँ से दबाएंगे और इसको आप बाहर निकाल लेंगे तो ये बाहर निकल गया। इसको इसको आप वापस लगाएं यहाँ से, और इसको आपने वापस लगाया और इसको आप इसको वापस अंदर करेंगे तो ये इसके अंदर अब लग, ये इसमें लॉक लग गया। ये कंफर्म हो गया कि इसके अंदर ये आ चुका है। मैं आपको दोबारा इग्निशन कॉइल है, अगर आपको इग्निशन कॉइल के कनेक्टर को निकालना है तो सेम स्टाइल है, बहुत आसान, वही चीज़ आपको ये चीज़ दिखाई दे रही होगी। इसको आपको दबाना है नीचे की तरफ। जब आप इसको दबाएंगे और उसको बाहर निकालेंगे तो ये निकल जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये निकाल, ये निकल गया। इसके अंदर ये कनेक्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे। इसको मैंने लगाया, इसमें से क्लिक की आवाज़ आएगी, बंद हो गया, सही हो गया। ये ये एक और सेंसर है, इसके अंदर आपको ये चीज़ क्लिप दिखाई दे रहा होगा। इसके अंदर कोई चीज़ आपको महसूस नहीं हो रही होगी कि ना आपको दबाना क्या है, क्योंकि यहाँ किसी किस्म का कोई नज़र नहीं आ रहा। तो जब आपको ऐसी कोई पोजीशन नज़र आए तो आपको ये नज़र आ रहा होगा कि यहाँ महसूस हो रहा है कि एक एक नॉच यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, तो इसको इस तरह निकालना है। लेकिन ना ये लॉक लगा हुआ है, ये आप निकाल नहीं सकते और कोई चीज़ आपको नज़र भी नहीं आ रही प्रेस होने की। तो ऐसी सूरत में आपको शायद सबसे पहले जो है ये वाला पोर्शन नज़र आता है, तो हम इसको दबा के देखते हैं कि निकलता है नहीं निकलता है। इस चीज़ को हमें ये चीज़ दबानी है, ये दबानी है, इसको दबाते हैं, देखते हैं। ये मैंने नीचे की तरफ दबाया और ये निकल गया। तो इसका आपको स्टाइल दिखाई दे रहा होगा, मैं आपको दिखाता हूँ ताकि, क्योंकि ये चीज़ ऐसी है इसमें आपको दिखाई नहीं दे रहा था कुछ भी। ये आप इसको देख रहे हैं, ये मूव हो रहा है अंदर की तरफ, तो ये इस तरह मूव हो रहा था। लेकिन ना अगर हम इसको यहाँ से देखें, मैं इसको लगाऊंगा अभी, इसमें तो क्लिक की आवाज़ आएगी, आवाज़ आई, लेकिन ना यहाँ से आपको कोई चीज़ ऐसी नज़र नहीं आ रही थी कि आपको प्रेस करनी है, क्योंकि जिस हम ज़्यादातर हम यूँ कर करके प्रेस कर रहे थे। ये यहीं पर एक है, तो ये एक और है, क्योंकि नीचे की तरफ है, इसकी डायरेक्शन यूँ होगी तो हो सकता है इस वजह से ताकि ना निकल जाए। तो मैं अब आपको दिखाता हूँ इसको कैसे निकालते हैं। इसके लिए आपको इसको पुश करना होगा बाहर की तरफ, ये तो ये बाहर निकलेगा, ये बाहर निकला। अब आप इसको दबाएंगे और ये बाहर आ गया। जब आप इसको लगाना चाहेंगे तो कैसे लगेगा, ये ये इसके अंदर ये लगा, इसको मैंने दबाया और इसको मैं अंदर स्लाइड करूँगा। ये देखें, ये चीज़ आपको दिखाई दे रही है, ये चीज़ अंदर स्लाइड हो जाएगी। जब ये अंदर स्लाइड हो जाएगी ये इसको लॉक कर देगा। अब आप इसको निकाल नहीं सकते। दूसरा एक और चीज़ दिखाता हूँ, इसी को दोबारा दिखाता हूँ। ये एक और कनेक्टर है, मैं इसको चारों तरफ से देख रहा हूँ तो मुझे इसके अंदर ये नज़र आ रहा है कि ये शायद ये है, ये कि जब ये शेप हो तो आप कैसे खोलेंगे। मुझे ये क्लिप नज़र आ रहा है, मैं इसको खोलने की कोशिश करता हूँ यहाँ से। ये मैं इसको दबा रहा हूँ नीचे, ये निकल के आ गया, ये इसके अंदर मौजूद है। अब मैं इसको दोबारा लगाऊंगा, क्लिक करूँगा, क्लिक, और ये हो गया। ये ये एक टोयोटा का स्विच का है, बहुत इजी है वही। इसको आपने यूँ करेगा, बाहर निकल गया, इसको आपने लगाया, ये लग गया। इसके अंदर ऊपर से नहीं है, इसके अंदर आपको यहाँ पे इसको उन्होंने लॉक दिया हुआ है, यहाँ पे नीचे की तरफ से है, यहाँ से आपको ये ये दिखाई दे रहा होगा ये बटन इसके अंदर, आप इसको बस यहाँ से इसको दबाएंगे, ये ये बाहर आ जाएगा। यहीं से आप इसको लगाएंगे तो ये अंदर चला जाएगा। ये एक मास एयर सेंसर है, इसको निकालना है तो ये भी इसका बिल्कुल यही प्रोसीजर है। इसको यहाँ से दबाना है और इसको ये बाहर निकाल लिया इस तरह, ये इसके अंदर क्लिक से वह बंद हो गया। ये एक और मेरे पास है, आ, इसको आप देखें, इसके अंदर मैं हम शायद आपको ये दिखा चुका हूँ, मुझे नहीं पता बहरहाल। इसके अंदर वही सिलसिला है। इसको अगर आपको खोलना है तो आपको इसको पहले पीछे करना होगा। इसको आपने निकाला और इसको आप दबा के आप इसको निकालेंगे। इसी तरह आप इसको वापस लगाएंगे। मेरे ख्याल में मैं आपको दोबारा दिखा रहा हूँ क्या, ये मुझे नहीं पता, लेकिन खैर ये ये लगाया, क्लिक के बाद आई slide in lock, same thing, कोई मसला नहीं है। इसको यहाँ से दबाएं, बाहर निकालें, इसको लगाएं, लॉक। ये एक थोड़ा सा थोड़ा सा चेंजिंग है इसके अंदर। आप ये वायर देख रहे हैं, इसको आपको निकालना है तो ये वायर आपको थोड़ा सा ये यहाँ से इसको ऊपर उठाना पड़ेगा। जब आप इसको ऊपर उठाएंगे तो आप इसको यहाँ से पकड़ें, ऊपर ऊपर को उठा के पीछे पुश कर दें तो ये इसका निकल जाएगा। इसी तरह इसको आप लगाएंगे, आपको नॉच दिखाई दे रही होगी आपको ये वाली, ये नॉच, तो ये ये इस नॉच के ऊपर रख के ये इसके ऊपर लॉक लग गया। ये मैं आपको बता रहा था कि आप बाज़ यूनिट इतने होते हैं कि इसमें ना बहुत, ये तो सिर्फ एक दो तीन चार हैं, उसमें छः आठ भी होते हैं, लेकिन कोई गलत नहीं जा सकता इसका, इसमें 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 नहीं जा सकता। सिंपल है, इसको नीचे की तरफ दबाएं, लेकिन ये नीचे की तरफ दबने वाला नहीं है, ये दूसरा स्टाइल है। महसूस मुझे यूँ हो रहा था शायद ये नीचे दबेगा, ये यहाँ नहीं दबेगा, ये यहाँ पे दब रहा है, ये वाला चीज़ दब रही है, ये देखें ये दबी है। इसका मतलब है मुझे इसको दबाना है और इसको निकालना है ये। तो ये चीज़ मुझे अभी नहीं पता थी ये बात, मैं इसको दबाने वाला था। ये वाइट वाला नहीं है बल्कि इसके ऊपर वाला दबेगा, ये रहा, ये है और ये निकल गया। तो सेम इधर होगा, तो इसके अंदर भी ये वाला जो है, ये बटन आपको दिखाई दे रहा होगा, ये नीचे की तरफ जाएगा। और जिन मैकेनिक की उंगलियाँ मोटी होती हैं उन बेचारों को बड़ी परेशानी होती है, तो ये नीचे की तरफ दबा के इसको बाहर निकाल दिया इस तरह, तो ये इसी तरह ये फिर वापस जाएगा इसके अंदर। वेरी सिंपल, दोबारा सिर्फ नीचे करना है और बाहर खींच लेना है। ये इसके अंदर ये मुख्तलिफ़ किस्म के स्विचेज़ हैं जो कि आपको मैं दिखा रहा हूँ। और स्विच कम है इसके अंदर भी बहुत ईजी है, आपको इसमें लग यूँ रहा है जैसे एक दो तीन चार पाँच छः हैं, लेकिन इसमें सिर्फ यही है। इसके अंदर आपको सिर्फ इसको दबाना है और इसको बाहर निकाल लेना है इस तरह करके। तो ये और इसी तरह ये वाला है, यहाँ से इसको दबाएंगे नीचे की तरफ और इसको आप बाहर निकालेंगे ये चीज़। तो ये इस तरह हो गया। आखिर में ये सेम थिंग के इसको हम आराम से निकाला और ये लगा दिया। अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ जो कि इम्पोर्टेंट है। ये ये एक स्विच है, मैं इसको निकाल रहा हूँ और ये मैंने निकाल लिया। अब हम सपोज़ करते हैं कि ये टूट गया, तो मैं इसको तोड़ता हूँ, तोड़ देता हूँ ताकि आपको एक्चुअल लाइफ में पता चल जाए कि क्या हो रहा है। तो मैं इसको तोड़ता हूँ ज़रा सा एक मिनट के लिए पॉज करके। ये ये क्लिप था जो कि आपको मैंने दिखाया था, इस तरह लॉक होता है। अब ये टूट गया क्योंकि हम हमको एक वो भी देखना है एक्सपेरिमेंट कि अगर टूट जाए तो हम क्या करते हैं। ये तोड़ दिया हमने, तो अब ये इसके अंदर लगाया हुआ है यूँ करके। अब ये क्या है, ये गाड़ी चलते में ये आपका इस वो नहीं हो सकती, आ, ये चीज़ बार बार निकलती रहेगी। तो ये इस चीज़ से आपको बचना है हर हालत में। इससे बचने का जो तरीक़ा है वो ये है कि वो मैं आपको अभी एक मिनट में दिखाता हूँ कि इधर कैसे बचना है। ये आपको इसके अंदर ये क्लिप लगाना है यहाँ से, और इसको आप मकसद यह है कि आपको इसको टाइट करना है किसी भी तरीके से। इस पर टेप नहीं लगाएं, क्योंकि टेप लगाने से ये होता है टेप जो ढीला पड़ जाता है तो आपको फिर वो बाद में आ जाएगा। हम इस वक्त इसके साथ ये कर रहे हैं कि इसको अंदर ये, ये लगा के और इसके बाद जो है ये इसके अंदर हम एक और लगाते हैं क्लिप, और ये इसके अंदर तो ये हमने इसको यहाँ पर लगा दिया, ये इसको यहाँ टाइट कर दिया और इसको यहाँ से टाइट करके इसको कर दिया। अब ये लॉक हो गया पूरा, अब ये खिल अब नहीं निकल सकता। तो ये चीज़ आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने इसको लगा के एक ये लगा दिया, एक यहाँ लगा दिया और एक ये लगा दिया। तो अब ये लॉक हो गया, अब ये निकल नहीं सकता। तो निकलने का जो मैंने आपको बताया था तरीका, क्योंकि ये वायर निकलना नहीं चाहिए, तो निकलने के लिए फिर वही है, ये काट दिया, ये यहाँ से काटा और ये यहाँ से काट दिया। तो आप देख रहे हैं कि ये आराम से इस तरह करके बाहर आ गया। दूसरी मेरी बात ये मैंने आपको बताना था कि इन कनेक्टर के ऊपर अगर आप ग्रीस लगाना चाहें तो आप ग्रीस लगा सकते हैं, लेकिन वो ग्रीस कनेक्टर पे जहाँ क्लिकिंग हो रही होती है वहाँ वो ग्रीस नहीं लगनी चाहिए। शुक्रिया।